है है वाट सब माई यूटूब फैमिली में हूँ आपका होस्ट विक्की और गाइज आज हम खेलने जारें एक न्यू गेम जिसका नाम है डार्कनेस राइज और गाइज यह बेस्ट वन आफ थे एमेमो आर्पीजी वाला गेम है मतलब रोल प्लेइंग करेक्टर वाला और गाइज अची बताऊ ना इस गेम की जितने तारिफ करूँ उतनी ज्यादा कम है मतलब गाइज मैंने इस गेम को प्ले नहीं किया है बट गाइज जो इसका मतलब लुक करना जो मैंने इसका ट्रेलर वगेरा देखा गेम प्ले वगेरा देखा तो मतलब मुझे बहुत ज्यादा ओपी लेवल का लगा तो आपको कमेंट में जरूर बताना है कि आपको यह गेम कैसा लगा जहां तक हो सकेगा हम इसकी स्रीच को कंटिन्यू रखेंगे और गाइज इस गेम को कंप्लीट करने वाल जैसागी आप देख सकते हो यह इसका एक किरेक्टर है जिसका नाम वीज़र्ड और ग्याइज वीजे ऑफिजेस का लेने वाले साथ में एक एक टक्रेक्टर है जिसका नेम है बर्सेकर और गाइज आप देख सकते हैं अ ओपी लूग है इस करेक्टर का भी वेसे देखा जाए तो में यह करेक्टर गार्जिन वाला था जो कि गाइज बहुत most important है और गाइज हमारा में करेक्टर होने वाला विच वेसे गाइज इसका नेम ही विच है तो आप समझ सकते हो क्या ओपी वाली करेक्टर होने वाले हैं वेसे आपको पता है ज्यादा तरह करेक्टर में फिमेल सी लेता हूं पता नहीं क्यों बट लेता हूं यह मेरी मदला परशनल चौइस है बड़ कोई निगाइच इसी के साथ अपने न्यू गेम प्ले को स्टार्ट करते हैं बाकी इस लगा तो वीच को लेके इस्टार्ट करती हैं तो जैसा कि आप देख सकते हो मैंने अपना नेम विक्की 13 जी यानि गेमिंग लिख दिया है अब गाइज बात करते हैं इस गेम के इस्टार्ट होने की तो गाइज हो सकते हैं पहले इसका स्टोरी लेंड ट्रेलर आए जहां तक तो गाइज जैसा ही आपने इस्टोरी लेंड के ट्रेलर में देखा कि मतलब पूरी प्रित्वी पर बहुत सारे डेमन्स और मोंस्टर्स ने हमला कर दिया और गाइज उसके बाद क्या हुआ वो सब आपको पता ही है मतलब गाइज अब आप समझ सकते हो इस गेम की स्टोरी लाइन कितनी ज्यादा ओपी होने वाली है और गाइज गेम की स्टोरी यहां पर मरे पड़े हैं और गाइज एक दम बाव बली के सीन वाली वो तीर आ चुके हैं बट कोई नहीं अब बैस की तो और गाइज जैसा कि आप देख सकते हो अपना जो यह मैन करेक्टर मतलब किंग रोल में साइड अपना मैन करेक्टर वेसे हमने तो विच नहीं लिय क्योंकि यह गार्जियन वाला केरेक्टर और इससे देख के लगता है कि यह एक्दम प्रो लेवल का है बट गाइज कभी कभी प्रो लेवल भी और आप सामने ओ बाई साब मतलब गाइज आप देख सकते हो कितने बैंकर यंडे ने हमारी बैंड बजा दी अजीब है जो भी है वैसे विच हो हमारे साथ भी है हमारा केरेक्टर गाइज आप देख सकते हो मतलब इसके रोल प्लैइंग क्या मतलब ग्राफिक्स देखो गाइज आप अब मुझे नहीं पता आप 144 या 240 में देख रहे हो बट गाइज अगर आप रियल टाइम में इस गेम को खेलोगे ना आप मानोगी कि मतलब बेस्ट गेम अब तक अगर RPG गेम की बात करूँ तो मेरा हिसाब से जितने भी मैंने ट्राई किया ना उन में से यह मुझे तो बेस्ट लगा बाकी आप देख सकते हो और गाइज यहां पर क्या हो बाइसा मतलब क्या आग क्यों गोले बरसरे और गाइ पीच में आके इनकी बैंड तो बजा दियो आग कोई बात ने है ठेंक यू यूर वेलकम यह तो यूर वेलकम नहीं बोलेगी तो अपन तो खुद ही बोल सकते हैं कोई नहीं गाइज इनकी बातशीत में ज्यादा तर स्किप कर देता हूं क्योंकि गाइज मुझे सुनने का सोक नहीं और गाइज आप देख सकते हो इसकी एक पावर एबिलिटी मतलब क्या एकदम जमीन से हाथ निकल के इनको मारने की और गाइज यह देखो मतलब आपको यह गेम कैसा लगा मुझे कमेंट में बिलकुल जरूरी बताना है क्योंकि गाइज मुझे अब तक का सबसे पर गेम लगा जितने भी मेरे खेलें पता नहीं क्यों बट लगा है और कर सामने आप देख सकते हो यहीं वाला मौंस्टर जिसने हमारे उस आप देख सब dona Here तो इस जैसा कि आप देख सकते हो इस गैंड़े को मैं इतनी बुल तरीके से मारने वाला हूं कि मतलब आप देखते रह जाओगे देखते क्या रह जाओगे हमारे पास अलग-अलग क्वाल्टी है तुम अपना जो पर जैसे नहीं बाद में कर लेना हमें पहले मारने दो मतलब इनकी बाद चीते देखो चलो कोई नहीं तो गैज जैसा कि आप देख सकते हो अब इस गैंड़े को मारते हैं अलग-अलग परकार के तरीकों से अरे यार में मार दिया वैसे अपनी हेल्थ तो फुल है कोई दिक्कत वाली बात नहीं और गैज जहां तक हो सके ना इस गैंड़े क अपन को बेंड बजाने एकदम प्रो लेवल से और जैसा कि आप देख सकते हो इसकी हेल्थ मैंने पूरी कम कर दियो और गाइज एक दो और बस इसका काम तमाम मतलब गाइज अपने केरेक्टर का स्वेग तो देखो वैसे गाइज इसका ने विक्की 13 जी लिखा है लेकिन इसका रियल नेम है विच और विच आपको पता है क्या होता है वैसे बताने के जरूर तो नहीं होनी चाहिए आप यह मैं सोच लना मुझे नहीं पता है बट कोई नहीं और गाइज आप देख सकते हो हमारा लेवल फर्स्ट कंप्लीट हो चुका है लेवल हम टू में आ चु बंदे मातरम